Hello students, welcome to PARAGON CLASSES. Class twelfth के लिए जो मैग्नेटिज्म यूनिट चल रहा है उसमें हम चैप्टर पढ़ रहे थे फोर्स ऑन अ चार्ज, और हमने आपको पढ़ा दिया था कि कोई चार्ज पार्टिकल जब मैग्नेटिक फील्ड में एंटर होता है तो उस पर कितनी फोर्स लगती है और किस डायरेक्शन में लगती है। उस फोर्स को लॉरेंज फोर्स कहा जाता है। ये फोर्स आपको फाइंड आउट करना सिखा दिया था और उस फोर्स के स्पेशल केसेस सिखा दिए थे और उस फोर्स की हेल्प से उसका वेक्टर नोटेशन भी सिखाया था और उस फोर्स की हेल्प से मैग्नेटिक फील्ड का जो एसआई यूनिट है टेस्ला, वो भी फाइंड आउट करना सिखा दिया था। अब हम उस फोर्स की वजह से चार्ज पार्टिकल कैसा मोशन करता है मैग्नेटिक फील्ड में वो हम पढ़ेंगे। लास्ट चीज यही है, इलेक्ट्रिक फील्ड में कैसा मोशन करता है वो हमने आपको पढ़ा दिया है, मैग्नेटिक फील्ड में चार्ज का मोशन आपको पढ़ाएँगे। तो चलते हैं हम अपने आज के टॉपिक पर। तो ये है आपके सामने हमारा आज का topic, force on a charge chapter में जो आज का हमारा टॉपिक है वो ये है। हेडिंग लिखा है motion of charge particle in magnetic field. <clears throat> आपको अब तक क्या पढ़ा दिया गया है? ये पढ़ाया गया है कि कोई चार्ज पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड में क्यू चार्ज पार्टिकल है, वो क्यू उसका चार्ज है, वी वेलोसिटी से बी मैग्नेटिक फील्ड में भागता है तो उस पर इतनी फोर्स लगती है। ये उस फोर्स का वेक्टर नोटेशन है और इसको हम जब सॉल्व करेंगे, मतलब मैग्नीट्यूड निकालेंगे, तो ये आ जाएगा। ये थीटा वेलोसिटी यानी चार्ज पार्टिकल के मूविंग या मोशन के डायरेक्शन और मैग्नेटिक फील्ड के बीच का एंगल होता है। तो अब तक आपको ये पढ़ाया है कि इतने न्यूटन फोर्स लगती है किसी चार्ज पार्टिकल पर जब वो मैग्नेटिक फील्ड में मूव करता है। अब आपको आज ये पढ़ाया जाएगा कि इस फोर्स की वजह से वो चार्ज पार्टिकल कैसा मोशन करता है, किस तरह मूव करता है। और उसमें फर्स्ट केस है, दो केसेस हैं। फर्स्ट केस ये है when charge particle enters perpendicular to the magnetic field, यानी जब चार्ज पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में एंटर होता है मैग्नेटिक फील्ड के अंदर। तो उसके लिए हम आपको दिखाते हैं।
कि ये आपका एक थ्री डायमेंशनल एक्सिस की फॉर्म में एक डायग्राम बना रखा है ऑलरेडी, और ऐसा समझ लें कि ये z axis के अलोंग एक मैग्नेटिक फील्ड आपने लगा दी है। वो मैग्नेटिक फील्ड बी से डिनोट की जाती है। और मैंने पहले भी एग्जांपल बताया था, अगर आप इस डायग्राम को एक रूम का एक, आपके कमरे का एक कॉर्नर, ये, ये जो ओ पॉइंट दिख रहा है, ये कमरे का एक कॉर्नर कंसीडर करें, तो ये यहाँ पर आपका फ्लोर है, यहाँ पर आपकी एक वॉल है और यहाँ पर आपकी एक वॉल है। और जो ये कमरे में मैग्नेटिक फील्ड है वो फ्लोर से सीलिंग की तरफ, यानी बिल्कुल जमीन से, जो कमरे की जमीन यानी फ्लोर है उससे बिल्कुल छत की तरफ अगर लग रही है तो वो मैग्नेटिक फील्ड जेड एक्सिस के अलोंग लगती हुई कही जाएगी, क्योंकि जेड एक्सिस जमीन से ऊपर की तरफ है। <clears throat> कमरे का ये वाला एज जहां ये वॉल और ये फ्लोर मिल रहा है, ये वाई एक्सिस दिखाया गया है, और ये वाला एज जहां ये फ्लोर और ये वाली वॉल मिल रही है वो एक्स एक्सिस दिखाया गया है। तो आपकी मैग्नेटिक फील्ड इस रूम में फ्लोर से सीलिंग की तरफ लग रही है तो वो मैग्नेटिक फील्ड जेड एक्सिस की तरफ मानी जाएगी। अब इस मैग्नेटिक फील्ड में एक क्यू चार्ज प्लस मान लेते हैं, प्लस क्यू चार्ज भागने लगता है अगर, और उसका डायरेक्शन मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर लिया गया है। ये केस हमने जो कंसीडर किया है उसमें हमने जानबूझकर चार्ज पार्टिकल को मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर भगाया है। ये एरो लगा दिया वेलोसिटी के ऊपर, क्योंकि वेलोसिटी भी एक वेक्टर क्वांटिटी है। तो इस केस में ये एंगल थीटा जो वेलोसिटी के डायरेक्शन और मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन के बीच में बनेगा वो 90 हो जाएगा। इससे पहले आपने रेंडमली किधर भी भगा के देखा था। अब इस केस में चार्ज पार्टिकल पर कितनी फोर्स लगेगी और उस फोर्स की वजह से वो चार्ज पार्टिकल कैसा मोशन करेगा, ये हम आपको दिखाते हैं। तो सबसे पहले आप इस फॉर्मूले का यूज करेंगे। केस हमारा क्या है, when charge particle enters perpendicular to the magnetic field.
तो अब हम आपको दिखाते हैं कि चार्ज पार्टिकल पर लगने वाली फोर्स। तो अकॉर्डिंग टू लॉरेंज फोर्स आपकी जो चार्ज पार्टिकल पर फोर्स लगेगी वो Q V B sine 90 हो जाएगी। Since theta is equal to क्या दे रखा है, 90 डिग्री। यहाँ खुद से ही बोल रखा है कि चार्ज पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर है। तो जब आप ये लॉरेंज फोर्स का फॉर्मूला सॉल्व करेंगे तो ये फोर्स कहाँ से आई वो आप पहले ही पढ़ चुके हो। अब इस फोर्स की वजह से चार्ज पार्टिकल कैसा मोशन करेगा उसके लिए उस रीजन को ट्वेल्थ क्लास में बुक्स में कहीं समझाया नहीं गया है, क्योंकि ऐसा जरूरत नहीं समझा गया कि उसको एक्सप्लेन करा जाए। उन्होंने सीधा बता दिया है ट्वेल्थ की बुक में कि ये इस फोर्स की वजह से चार्ज पार्टिकल कैसे मूव करेगा। <clears throat> लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये बात अपने आप याद नहीं आती जब तक याद ना दिलाया जाए। तो उन स्टूडेंट्स के लिए मैं बच-, उनको याद दिला दूँ। इलेवेंथ क्लास में एक यूनिट आपको पढ़ाया जाता है जिसका नाम होता है लॉज ऑफ मोशन। और इस लॉज ऑफ मोशन यूनिट में जो सबसे पहला चैप्टर पढ़ाया जाता है वो होता है फोर्स। और इस फोर्स चैप्टर में सबसे पहले फोर्स के डेफिनेशन पढ़ाई जाती है और वहाँ ये कहा जाता है कि फोर्स is a push और pull. Force is a push और pull which changes और tries to change the state of an object. कि फोर्स एक पुश है, यानी किसी को धक्का देना या खींचना, जो किसी ऑब्जेक्ट की स्टेट को चेंज करता है या वैसा करने की कोशिश करता है। अब इस डेफिनेशन के बाद यह बताया जाता है कि फोर्स पाँच काम कर सकता है, करता है या कर सकता है। और उन पाँच कामों में पहला काम होता है बॉडी को रेस्ट से मोशन में ले जाना या वैसा करने की कोशिश करना। सेकेंड काम होता है मोशन से रेस्ट में ले जाना। Motion, M for motion, R for rest. Rest से मोशन, मोशन से रेस्ट, वेलोसिटी इंक्रीज करना, किसी बॉडी की वेलोसिटी को बढ़ा सकता है फोर्स। वेलोसिटी डिक्रीज करना, और पांचवा आखिरी काम डायरेक्शन चेंज करना, यानी फोर्स लगाने पर बॉडी का डायरेक्शन चेंज हो सकता है। अब रेस्ट से मोशन तो बॉडी पर ऐसा है जैसे ये बॉडी है, ये रेस्ट में आपने इसे धक्का दिया है, मोशन में आ जाएगी। हाँ, मोशन से रेस्ट में लाना हो तो बॉडी जिस डायरेक्शन में चल रही है उसके ऑपोजिट फोर्स लगानी पड़ेगी। वेलोसिटी अगर इंक्रीज करनी हो तो बॉडी जिस डायरेक्शन में चल रही है उसके उसी डायरेक्शन में फोर्स लगा दो, वेलोसिटी इंक्रीज हो जाएगी। वेलोसिटी डिक्रीज करने के लिए ऑपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगा दो, यानी ऊपर वाले चार काम वन टू थ्री फोर करने के लिए फोर्स जो है वो बॉडी के या तो चलने के डायरेक्शन में या जिस डायरेक्शन में चल रही है उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में लगानी पड़ती है, ऊपर वाले चार कामों के लिए। <clears throat> लेकिन पांचवा जो काम है ये वाला जो डायरेक्शन चेंज है, इसमें बॉडी जिस डायरेक्शन में चल रही है फोर्स उसके परपेंडिकुलर लगानी पड़ती है। ये डायनेमिक्स में, लॉज ऑफ मोशन में इलेवेंथ क्लास में बताया जाता है कि अगर आपने किसी चलती हुई बॉडी जिस डायरेक्शन में उसकी वेलोसिटी है उसके परपेंडिकुलर फोर्स लगाई तो उस बॉडी का डायरेक्शन चेंज होगा सिर्फ, ना वो <clears throat> force body की वेलोसिटी को बढ़ाएगी ना कम करेगी, ना रेस्ट में लाएगी ना मोशन में, मोशन में तो ऑलरेडी है ही, वो सिर्फ और सिर्फ उसका डायरेक्शन चेंज करेगी। ये बात इलेवेंथ क्लास में पढ़ा दी गई थी जो मैंने बच्चों को याद दिला दी है। अब यहाँ ये याद क्यों दिलाया, क्योंकि लॉरेंज फोर्स में जब आप ये फॉर्मूला पढ़ते हो तब आप ये पढ़ रहे हो कि फोर्स जो आ रही है वो V और B का क्रॉस प्रोडक्ट है, और क्रॉस प्रोडक्ट से जो आंसर आता है किसी भी दो वेक्टर के क्रॉस प्रोडक्ट से जो आंसर आता है वो आंसर यानी वो क्वांटिटी भी वेक्टर होती है, ये भी आपने इलेवेंथ में पढ़ा है। और उस क्वांटिटी का डायरेक्शन V और B यानी उन दोनों वेक्टर्स के परपेंडिकुलर होता है, यानी जो फोर्स लगेगी इस चार्ज पार्टिकल पर वो V और B दोनों के परपेंडिकुलर लगेगी।
और क्योंकि वी है इस एक्सिस की तरफ, वाई की तरफ, <clears throat> मैग्नेटिक फील्ड है जेड की तरफ, तो इन दोनों के परपेंडिकुलर तो सिर्फ यही वाला एक्सिस हो सकता है। तो फोर्स, लॉरेंज फोर्स के इस फॉर्मूले के मुताबिक वी और बी दोनों के क्रॉस प्रोडक्ट की वजह से, क्रॉस प्रोडक्ट होने की वजह से दोनों के परपेंडिकुलर लगेगी। ये भी इलेवेंथ क्लास में पढ़ाया जाता है राइट हैंड स्क्रू रूल से। और ये फोर्स चूंकि वी और बी दोनों के परपेंडिकुलर है, तो वी के तो परपेंडिकुलर है ही, जब दोनों के परपेंडिकुलर है तो वी के परपेंडिकुलर है, और वी के परपेंडिकुलर होने की वजह से वो सिर्फ इस चार्ज पार्टिकल का, ये फोर्स सिर्फ इस चार्ज पार्टिकल का डायरेक्शन चेंज करेगी। ठीक है जी, ना वेलोसिटी को बढ़ाएगी ना कम करेगी, सिर्फ इसका डायरेक्शन चेंज करेगी, और लगातार फोर्स उसका सिर्फ एक ही काम करती रहेगी, डायरेक्शन चेंज। तो अब आपको ये सारी बातें हटा रहा हूं मैं क्योंकि इनकी कहानी खत्म हो गई है। अब आपको मेनली इस बात पर फोकस करना है कि चार्ज पार्टिकल जब मैग्नेटिक फील्ड में एंटर हुआ तो उस पर लॉरेंज फोर्स लगी। ठीक है जी, वो आपने पढ़ लिया, और वो लॉरेंज फोर्स कितनी लगी वो भी आपने पढ़ लिया, और उस लॉरेंज फोर्स के फॉर्मूले से आपने जाना कि वो लॉरेंज फोर्स वेलोसिटी और मैग्नेटिक फील्ड दोनों के परपेंडिकुलर लग रही है। मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर लगने से कुछ नहीं होता, वेलोसिटी के परपेंडिकुलर लगने से क्या होगा कि वो फोर्स लगातार वेलोसिटी का सिर्फ डायरेक्शन चेंज करती रहेगी। और जब किसी भागती हुई बॉडी का सिर्फ और सिर्फ डायरेक्शन चेंज होता है तो वो सिर्फ एक ही तरह का मोशन करती है, जो आपको इलेवेंथ क्लास में फिर से पढ़ाया गया था कि जब भी किसी बॉडी के सिर्फ वेलोसिटी का डायरेक्शन बदल रहा होता है, ये एरोज आप जो आप देख रहे हो, ये एरोज टेंजेंशियल जो बने हैं, ये दिखाते हैं कि सर्कुलर पाथ में घूमती हुई बॉडी का सिर्फ और सिर्फ डायरेक्शन बदलता है, उसकी वेलोसिटी फिक्स रहती है, जिसे यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन कहते हैं। यानी वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड नहीं बदलता, सिर्फ बदलता है डायरेक्शन। तो इससे कंक्लूजन निकलता है, और ये जो मैंने अब तक की कहानी बीच की सुनाई है, ये वाली बात ट्वेल्थ की बुक में एक्सप्लेन नहीं की गई है, ये वाली बात इलेवेंथ की क्योंकि पढ़ी होती है इसलिए वो डायरेक्टली लिख देते हैं कि इस फोर्स की वजह से जो चार्ज पार्टिकल हमारा है वो मैग्नेटिक फील्ड में सर्कुलर पाथ में घूमने लगेगा। This force will make the charge particle to move in circular path. वो डायरेक्टली लिख देते हैं क्योंकि ये सारे जो रीजंस मैंने अभी आपको समझाए हैं ये वो ऐसा मानते हैं कि बच्चों को बिना समझाए या बिना याद दिलाए अपने आप याद आ जाएँगे, जो कि मुझे पता है कि ऐसा होगा नहीं। तो लेकिन चलो बिना याद दिलाए या बिना रेफरेंस दिए याद नहीं आए, लेकिन अब याद रखना है कि लॉरेंज फोर्स का फॉर्मूला जो हमने पढ़ा वो फोर्स V और B के क्रॉस प्रोडक्ट से आ रही है, और क्रॉस प्रोडक्ट से दो वेक्टर्स से जो क्रॉस प्रोडक्ट से जो आंसर आता है वो दोनों के परपेंडिकुलर होता है, यानी ये फोर्स दोनों के परपेंडिकुलर होगी, V के भी और B के भी। ये इलेवेंथ क्लास में पढ़ा है राइट हैंड स्क्रू रूल से। और V के परपेंडिकुलर जो फोर्स होती है, यानी वेलोसिटी, यानी बॉडी के वेलोसिटी के डायरेक्शन के परपेंडिकुलर जो फोर्स लगती है वो और कुछ काम नहीं करती, सिर्फ उसका डायरेक्शन चेंज करती है। और जब किसी भागती हुई बॉडी का सिर्फ डायरेक्शन चेंज हो तो वो एक ही तरह घूम सकती है, सर्कुलर पाथ। यानी this Lorentz force will make the body to move in circular path. और इस फोर्स का फॉर्मूला क्या बन जाएगा, Q V B sine ninety, sine ninety की वैल्यू वन होती है, तो एफ इज इक्वल टू बन जाएगा क्यू वी और बी। अब जब आपको ये पता चल चुका है कि ये चार्ज पार्टिकल सर्कुलर पाथ में मूव करने लगेगा, तो इसका मतलब ये चार्ज पार्टिकल ऐसे मूव करने लगेगा। रीजन आपको पता चल गया क्यों, क्योंकि फोर्स वेलोसिटी और मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर है, और वेलोसिटी के परपेंडिकुलर लगने वाली फोर्स लगातार डायरेक्शन चेंज करती है, और लगातार डायरेक्शन चेंज उसी चीज का होता है जो सर्कुलर पाथ में मूव करती है। तो आपने जैसे ये पढ़ा था कि इलेक्ट्रिक फील्ड में चार्ज पार्टिकल जब एंटर होता है तो वो कैसे पाथ में मूव करेगा, तो हमने बोला था पैराबॉलिक पाथ में। ऐसे ही अब आपको ये बात याद रखनी है कि मैग्नेटिक फील्ड में जब चार्ज पार्टिकल एंटर करेगा मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर डायरेक्शन, तो वो सर्कुलर पाथ में मूव करेगा। पहला तो जवाब हो गया ये। अब वैसे तो कहानी यहीं खत्म हो जानी चाहिए थी कि आपको ये पता चल गया motion of charge particle in magnetic field, कि how the charge particle will move inside a magnetic field. तो आपको बोलना है when a charge particle enters perpendicular to the magnetic field it moves in circular path, और सर्कुलर पाथ में मूव करने का रीजन आपको बता दिया, और उस पर कितनी फोर्स लगेगी वो भी आपने बता दी। लेकिन किसी ने ये पूछ लिया अच्छा सर्कल में मूव कर रहा है तो जरा बताना उस सर्कल की रेडियस क्या है, तो अगर आपको ये पता लगाना है कि जिस सर्कल में वो घूम रहा है उसकी रेडियस क्या है, तो आप पता लगा सकते हो। उसके लिए आपको फिर से एक बात याद दिलानी पड़ेगी, वो बात है ये कि सर्कुलर पाथ में जब भी कोई बॉडी घूमती है, चार्ज हो या कोई भी बॉडी हो, उस बॉडी पर एक फोर्स जरूर लग रही होती है, जिस फोर्स का नाम होता है सेंट्रीपिटल फोर्स। यही फोर्स रेस्पॉन्सिबल होती है चार्ज पार्टिकल को <clears throat> या किसी भी पार्टिकल को या किसी भी बॉडी को सर्कल में घुमाने के लिए। तो हम ये बोलते हैं कि अगर कोई भी बॉडी सर्कल में घूम रही है तो उसको कोई ना कोई सेंट्रीपिटल फोर्स घुमा रही होगी, और वो सेंट्रीपिटल फोर्स का ये फॉर्मूला था। <clears throat> और मैं बच्चों को एग्जाम्पल देता हूं कि अर्थ सन के, या अर्थ या कोई भी प्लेनेट चारों तरफ सन के घूम रहा है, तो उसको घुमाने के लिए अर्थ और सन के बीच का ग्रेविटेशनल फोर्स काम करता है सेंट्रीपिटल का। न्यूक्लियस के चारों तरफ कोई इलेक्ट्रॉन <clears throat> अगर घूम रहा है तो इलेक्ट्रॉन नेगेटिव चार्ज है, न्यूक्लियस पॉजिटिव, उनके बीच की इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स काम करती है सेंट्रीपिटल का। तो यहां ये जो लॉरेंज फोर्स है, जो क्यू वी बी साइन 90 या साइन थीटा की जगह 90 रखा और फिर ये आई, ये काम करेगी <clears throat> उसे गोल गोल घुमाने का, यानी यही फोर्स काम करेगी किसका, सेंट्रीपिटल फोर्स का। यानी हम यहां कह सकते हैं कि the Lorentz force acting on the charge particle will make the body to move in circular path and therefore this force behaves as a centripetal force. क्योंकि लॉरेंज फोर्स चार्ज पार्टिकल को सर्कल में घुमाने का काम कर रही है, तो ये लॉरेंज फोर्स ही सेंट्रीपिटल फोर्स का काम करेगी। और जब ये लॉरेंज फोर्स ही सेंट्रीपिटल फोर्स का काम कर रही है तो हम इस लॉरेंज फोर्स को ही सेंट्रीपिटल फोर्स के बराबर रख देंगे, और लॉरेंज फोर्स को सेंट्रीपिटल फोर्स के बराबर रखने पर v से v cancel होगा और क्रॉस मल्टीप्लाई जब हम करेंगे तो r की वैल्यू आएगी m v upon q b।
क्या बोला था मैंने? ये तो हमें पता चल गया कि चार्ज पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड में सर्कुलर पाथ में मूव करेगा, और बहुत बार बता दिया मैंने अभी अभी इसका रीजन। लेकिन जिस सर्कल में मूव करेगा उसका रेडियस क्या होगा? तो हमने सेंट्रीपिटल फोर्स का फॉर्मूला लिया जिसमें एम उस बॉडी का यानी उस चार्ज का पार्टिकल का मास है, वी उसकी वेलोसिटी है जिससे वो घूम रहा है, आर उस सर्कल का रेडियस है जिस सर्कल में वो घूमेगा। तो हमने सेंट्रीपिटल फोर्स, क्योंकि बिना सेंट्रीपिटल फोर्स के सर्कुलर पाथ होता नहीं, और हर बार कोई ना कोई फोर्स सेंट्रीपिटल फोर्स का काम करती है। अगर आप रस्सी में एक पत्थर बाँध के घुमा दोगे गोल गोल, तो रस्सी का टेंशन सेंट्रीपिटल फोर्स का काम करेगा। <clears throat> यहाँ पे सेंट्रीपिटल फोर्स का काम लॉरेंस फोर्स कर रहा है, तो लॉरेंस फोर्स हमने क्यू we sign 90 से निकाली क्योंकि थीटा 90 था, और क्यू we sign 90 में साइन 91 होता है तो 1 हो गया, क्यू वी भी बचा, उस क्यू वी बी को हमने सेंट्रीपिटल फोर्स के बराबर रखा और आर के लिए सॉल्व कर लिया। ये हमारे सर्कुलर पाथ की रेडियस आ गई। अब बोलते हैं ठीक है चलो जी, लेकिन आपका पीछा छोड़ ही नहीं रहा वो जो आपसे पूछ रहा था, जिसको आपने बता दिया कि सर्कुलर पाथ में घूमेंगे तो उसने सर्कल का रेडियस पूछ लिया, आपने रेडियस बता दिया, तो अब वो पूछ रहा है कि एक चक्कर काटने में, एक सर्कल पूरा करने में कितना टाइम लगेगा। तो ये चीज रेडियस ऑफ सर्कुलर पाथ है। अब वो पूछ रहा है टाइम पीरियड। टाइम पीरियड मतलब <clears throat> time taken by the charge particle to complete one round. One round मतलब वन सर्कल। और ये टाइम पीरियड निकालने के लिए सिंपल फॉर्मूला इस्तेमाल करो। सिंपल फॉर्मूला क्या है? Speed is equal to distance upon time. इससे हमें फॉर्मूला बनेगा time is equal to distance upon speed. ये क्रॉस मल्टीप्लाई यानी इंटरचेंज करके। और टाइम को अगर आप कैपिटल टी बोल रहे हो एक चक्कर काटने के टाइम को, तो एक चक्कर काटने के दौरान चार्ज पार्टिकल डिस्टेंस कितना ट्रैवल करेगा। किसी भी सर्कल में एक पूरा सर्कल चलने में जो डिस्टेंस चला जाता है वो सरकमफ्रेंस कहलाता है। यानी एक पूरे चक्कर का डिस्टेंस सरकमफ्रेंस है जो टू पाई आर होगा, और उस चार्ज पार्टिकल की स्पीड तो आपको मालूम है वी। वी की वैल्यू चेंज नहीं हो रही, सिर्फ लगातार क्या चेंज हो रहा है, डायरेक्शन। ये हम हटा देते हैं, जिसका काम हो गया, काम खत्म, वो चीज भी खत्म। तो अब और करके टाइम निकालने के लिए टू पाई अपॉन we ऐसे का ऐसे ही आर जो है वो आप पहले ही निकाल चुके हो इक्वेशन वन से। उस इक्वेशन वन से आर की वैल्यू रख दी जाएगी। रख दिया वैल्यू are का, बहुत आसान है। ये लॉरेंज फोर्स सेंट्रीपिटल का काम कर रही थी क्योंकि गोल गोल घुमा रही, तो दोनों को बराबर रखा, रेडियस निकल आया। एक चक्कर का टाइम निकालने के लिए speed is equal to distance upon time, ये फॉर्मूला फिफ्थ सिक्स क्लास से पढ़ते हो। Time is equal to distance upon speed, distance two pi r होता है एक चक्कर का, स्पीड उसकी वी पहले दे रखी है, आर की जगह आपने इक्वेशन वन से आर का वैल्यू पुट कर दिया, वी और we cancel हो गया, आपके पास टाइम पीरियड का फॉर्मूला आ गया है two pi m upon Q B. और इस फॉर्मूले से एक इंपॉर्टेंट बात, बहुत इंपॉर्टेंट बात पता चलती है, वो बात यह है कि चार्ज पार्टिकल को एक चक्कर काटने में जितना टाइम लगेगा वो टाइम उस चार्ज पार्टिकल की वेलोसिटी पर डिपेंड नहीं करता। कहीं है फॉर्मूले में वेलोसिटी? <clears throat> टू पाई तो कांस्टेंट है, चार्ज पार्टिकल का मास है एम। जैसे अगर आपने वो चार्ज पार्टिकल प्रोटॉन लिया, प्लस क्यू चार्ज प्रोटॉन है, प्रोटॉन पे क्योंकि पॉजिटिव चार्ज होता है तो उसका मास भी फिक्स है, चार्ज भी फिक्स है। मैग्नेटिक फील्ड जितनी आपने लगा दी है वो उस पर्टिकुलर मैग्नेटिक फील्ड के तो फिक्स वैल्यू आपको पता ही है, तो उसके चार्ज पार्टिकल के एक चक्कर काटने का टाइम हमेशा फिक्स है। कितना भी तेज आप चार्ज पार्टिकल को मैग्नेटिक फील्ड में फेंको, उसका टाइम हमेशा एक चक्कर काटने का फिक्स रहेगा। हाँ, मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रांग करोगे या एक चार्ज के बजाय दूसरा कोई चार्ज फेंकोगे, दूसरा उसका मास कुछ और होगा, तब तो बदल सकता है। लेकिन एक ही मैग्नेटिक फील्ड में एक ही चार्ज पार्टिकल को आप कितनी भी तेज वेलोसिटी से फेंको या कितनी भी धीरे, वो एक चक्कर काटेगी जिस टाइम में वो टाइम कांस्टेंट रहेगा। धीरे या तेज फेंकने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। वैसे अगर कोई चीज तेज चलती है तो वो कम समय लेती है, धीरे चलती है तो ज्यादा समय लेती है। यहाँ पर ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। और ऐसा क्यों होगा या किस वजह से होगा और या किस कंडीशन में ऐसा पॉसिबल है, ये बात तो हम, मैंने बता दी कि टाइम हमेशा कांस्टेंट रहेगा। देखो फॉर्मूले में कहीं वेलोसिटी नहीं है। आप इस, इसी मैग्नेटिक फील्ड में इसी चार्ज पार्टिकल को पाँच बार, दस बार, बीस बार फेंको अलग अलग वेलोसिटी से, हर बार एक चक्कर काटने का टाइम फिक्स है। ये तो हमने बताया है, लेकिन ऐसा होने के लिए क्या कंपनसेशन या क्या कंडीशन या क्या पॉसिबिलिटी है वो आपको बताना है। ये है आपका टास्क। ठीक बात है। अब अगर आपको टाइम मालूम चल चुका है तो एक आध छोटी छोटी चीज और बता देते हैं और ये टॉपिक फिनिश हो जाता है। छोटी छोटी चीज क्या है, अगर ये एक चक्कर काटने का टाइम है जो आपने साइड में बॉक्स में लिखा हुआ है, ये जो चीज है, this is the time taken to complete one round. तो अगर हम वन बाई टी निकालें तो ये कहलाएगा number of rounds in one second, जिसको हम फ्रीक्वेंसी बोलते हैं, और वो टाइम का रेसिप्रोकल होता है। अगर आपको एक चक्कर का टाइम पता है तो उसका रिवर्स कर दें, रेसिप्रोकल कर दें, तो हमें एक सेकंड में कितने चक्कर आएँगे वो पता चल जाएगा। ये सेकंड्स में आएगा और ये पर सेकंड में आएगा या हर्ट्ज में आएगा। पर सेकंड को ही हर्ट्ज कहते हैं। इस न्यू को फ्रीक्वेंसी कहा जाता है। ये आपने जो निकाली है चीज, ये कहलाती है radius of the circle in which the charge particle moves. ये कहलाता है टाइम पीरियड। ये तो लिखा ही है ऊपर, दोबारा लिखने की जरूरत नहीं है। टाइम, खाली टाइम नहीं, टाइम पीरियड, एक चक्कर काटने का टाइम। और ये चीज कहलाती है क्या, फ्रीक्वेंसी। तो पहली चीज आपने जो फाइंड आउट की वो थी रेडियस, दूसरी चीज जो आपने फाइंड आउट की वो थी टाइम पीरियड, और तीसरी चीज जो आपने फाइंड आउट की वो है फ्रीक्वेंसी। ये ऐसे लिख देता हूं। पहली चीज जो आपने फाइंड आउट की वो है रेडियस, जिस सर्कल में वो घूमेगा। दूसरी चीज जो आपने फाइंड आउट की वो है टाइम पीरियड, एक चक्कर या एक सर्कल का टाइमिंग। और तीसरी चीज आपने फाइंड आउट की फ्रीक्वेंसी। और चौथी चीज जो आप अब फाइंड आउट करोगे आखिरी इस आर्टिकल की, वो होगी एंगुलर फ्रीक्वेंसी।
ये खाली फ्रीक्वेंसी है जिसे आप लीनियर फ्रीक्वेंसी भी बोल सकते हो। ये है एंगुलर फ्रीक्वेंसी और ये फाइंड आउट की जाती है ऐसे। ये भी फॉर्मूला आपको इलेवेंथ क्लास में पढ़ा है, इसे एंगुलर स्पीड या एंगुलर फ्रीक्वेंसी कुछ भी बोल सकते हैं। एंगुलर फ्रीक्वेंसी और ये angular frequency omega two pi by capital T है, two pi upon capital T की जगह टू पाई एम, ये रहा कैपिटल टी का वैल्यू अपॉन क्यू बी, जिसमें टू पाई से टू पाई कैंसिल हो जाएगा, एम बचेगा, क्यू बी न्यूमरेटर में चला जाएगा, तो आपके पास बच गया क्यू बी अपॉन एम। ये क्यू बी अपॉन एम आपकी कहलाएगी angular frequency of the charge particle. तो जब आपको मोशन ऑफ चार्ज पार्टिकल करने के लिए आता है, पढ़ने के लिए आता है इन मैग्नेटिक फील्ड, और उसमें ये वाला केस पूछा जाता है, तो आपको ये सारे चीजें फाइंड आउट करनी है। ये पूरा डिटेल में विद लैंग्वेज आपके नोट्स में लिखा हुआ है। जब आप ये आर्टिकल यहाँ पर वीडियो में देखें, उसके बाद फटाफट उसको नोट्स से एक बार पढ़ के देखें कि ये जो यहाँ समझाया गया ऐसा का ऐसा नोट्स में है या नहीं। तो ये आपका फर्स्ट केस हो गया है जब चार्ज पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड में मूव करता है और वो परपेंडिकुलर एंटर होता है, वो एंटर ही परपेंडिकुलर हुआ है पहले, किसी और डायरेक्शन में एंटर नहीं हुआ। अब हम चलते हैं इसके सेकेंड केस पर। यहाँ ये फर्स्ट केस आपका कंप्लीट हो गया है।